Good evening friends, और आज का व्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ अभी सैटरडे इवनिंग से, क्योंकि अभी हम लोग जा रहे हैं एक मैरिज फंक्शन में। तो मैंने सोचा कि मैं आपको उसकी थोड़ी क्लिप्स दिखाती हूँ कि यहाँ महाराष्ट्र में हम लोग हैं तो यहाँ पे पंजाबी शादी कैसी होती है। तो मैं उसकी थोड़ी सी क्लिप्स शूट करूँगी। I hope आपको अच्छा लगेगा, और अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। ये जो ड्रेस पहनी है ये वही रिसेप्शन वाली ड्रेस है जो मैंने अपनी सिस्टर इन लॉ की शादी में पहनी थी। I hope आपने वो वीडियो देखा होगा, नहीं देखा है तो मैं उसकी लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। और मैंने बहुत ही लाइट मेकअप किया है, ज़्यादा कुछ नहीं किया है, आप देख सकते हैं मैंने आईज़ पे भी थोड़ा सा ही मेकअप किया है। और ड्रेस मैं आपको अभी पूरी दिखा दूँगी कि कैसा लुक लग रहा है। तो अभी हम लोग कैब में आ गए हैं और मैं आपको सीधे फिर मैरिज पार्टी में मिलती हूँ, क्योंकि अभी यहाँ पे बहुत डार्कनेस है और कुछ भी दिख नहीं रहा है। इधर मेरे हस्बैंड हैं और वो भी आपको हाई कर रहे हैं। तो चलिए फिर मैं आपसे डायरेक्ट फिर वहाँ मिलती हूँ फंक्शन में।
फिर हम लोग वापस अपने घर आ गए और फिर सो गए क्योंकि लेट बहुत ज़्यादा हो गया था, तो मैंने ये क्लिप यहीं पे स्टॉप कर दी थी। Welcome back friends, good morning. और आज है संडे और आप सभी जानते हैं मैं संडे की व्लॉगिंग करती हूँ, बट मैंने ये वीडियो जो है स्टार्ट कर दिया था सैटरडे इवनिंग से। और आज हम लोग जा रहे हैं अपने एक फ्रेंड से मिलने जो कि हमारे काफ़ी पुराने फ्रेंड हैं और उनसे हम काफ़ी दिनों बाद मिल रहे हैं। तो वो लोग आए हुए हैं मुंबई और हम उनसे मिलने के लिए जा रहे हैं उनके होटल। तो अभी मैं जा रही हूँ स्टेशन क्योंकि हम लोग जाएंगे ट्रेन से, क्योंकि ट्रेन ही सबसे अच्छा बेस्ट ऑप्शन है मुंबई में कहीं भी ट्रैवल करने का।
गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, और अभी टाइम हो रहा है सुबह का दस और हम लोग आए हैं अपने एक फ्रेंड से मिलने के लिए। तो जैसा कि आपने देखा, मैंने आपको मॉर्निंग का दिखाई दिया था कि हम लोग ट्रेन से आए हैं।
तो यहाँ हम दोनों के ही फ्रेंड हैं, मेरे हस्बैंड के फ्रेंड, मेरी फ्रेंड के हस्बैंड हैं और ये मेरी फ्रेंड है। तो ये भी मरीनर ही हैं और मुंबई आए हैं अपने कुछ काम से।
हाँ, ये तो हंस रहा है गुड्डा। ओ
ओ देखो देखो एक्सप्रेशन देखो, उसके एक्सप्रेशन देखो।
बात करते करते टाइम कैसे निकल गया पता ही नहीं चला और अब हमारे जाने का टाइम है क्योंकि आज मेरी फ्रेंड की भी फ़्लाइट है, वो लोग वापस कोलकाता जा रहे हैं, तो उन लोगों को भी निकलना है और हमें भी अपने घर के लिए वापस निकलना है। तो अभी हम दोनों ही साथ निकल रहे हैं।
Welcome back friends और गुड इवनिंग। अभी टाइम हो रहा है शाम का पाँच, मतलब फाइव ओ क्लॉक हो रहा है और मेरा इस समय पाँच बजे वाली चाय बिल्कुल तैयार है। तो मैंने सोचा मैं आपके साथ कुछ गपशप भी कर लेती हूँ और अपनी चाय पी लेती हूँ, क्योंकि आज मैं चाय पी रही हूँ अकेली। हम लोग जब अपने फ्रेंड से मिल के आए थे तो फिर बहुत टायर्ड हो गए थे, इस वजह से फिर हम लोग रेस्ट कर रहे थे। अभी मेरे हस्बैंड और मेरा बेबी जो है वो सो रहे हैं और मैं जो उठ गई थी, तो मैं तो वैसे दोपहर में सोती नहीं हूँ, उस समय मैं अपना कुछ एडिटिंग वर्क कर रही होती हूँ क्योंकि पीहू सो रही होती है। तो बस फिर मैंने थोड़ा सा अपना एडिटिंग करी और फिर अब मैंने सोचा चलो चाय पीते हैं, आपसे कुछ बातें करते हैं। और मैं खा रही हूँ यहाँ लिटिल हार्ट। अच्छा हाँ, मैं एक बात सोच रही थी कि मैंने एक बात सोचा है कि मैं अपने व्लॉग्स में अपना आप लोगों के जो प्यारे प्यारे कमेंट्स होते हैं मैं उसको कुछ रीड किया करूँगी और आप लोगों के नाम लिया करूँगी। तो आज जिसने जिसने मेरे एनिवर्सरी के व्लॉग में मुझे विश किया है, आज मैं उसका उन उन सब का नाम लूँगी। I hope आपको ये आइडिया पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, मैं जल्दी से अपनी चाय फिनिश कर लेती हूँ और फिर मैं आपके सामने उन सब के नाम रीड करती हूँ जिसने जिसने मुझे विश किया था और बहुत ही प्यारे प्यारे मुझे कमेंट्स किए थे।
सबसे पहला जो कमेंट है वो है स्मिता सिंह का, श्वेता तुम्हारी एनिवर्सरी का वीडियो देखकर मैं खुद रोने लगी, हैप्पी एनिवर्सरी डियर। तो Smita thank you, thank you so much कि तुमने मेरे एनिवर्सरी का पूरा वीडियो देखा, मेरी शादी का, और thank you so much कि आपने मेरे को विश किया। जो कमेंट है वो है आशीष रावल का। तो इन्होंने लिखा है विदाई का सीन बहुत ही दर्द भरा है। तो आशीष रावल जी, विदाई का सीन होता ही इतना मतलब दर्द भरा है कि किसी की भी विदाई देख विदाई देखो तो आपको रोना आ ही जाता है, बट आप मेरे लिए आपको रोना आया, सो thank you. Next जो कमेंट है, मैसेज है, वो है फेक एक्सेंट से। इन्होंने लिखा है इतनी प्यारी दुल्हन और इतना हैंडसम दूल्हा, परफेक्ट जोड़ी। तो thank you fake accent और thank you so much. Next comment है रोज़ खान का, जिन्होंने लिखा है happy anniversary both of you. तो thank you रोज़, हम दोनों की तरफ से आपको thank you. Next comment है कि माधुरी बिन जी बोल रही हैं miss you my mummy papa, love you the, love you too Madhuri. Next comment है हेम मिश्रा का, ये बोलते हैं हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी दी। तो thank you Hem Mishra, thank you very much. और जो आज लास्ट आज का कमेंट है वो है सत्येंद्र तिवारी जी का, ये बोल रहे हैं हैप्पी एनिवर्सरी दी। तो thank you so much Satyendra ji, thank you. तो आज के लिए इतना ही, आज मैं इतने ही कमेंट्स पढ़ूंगी। I hope आपको ये मेरा जो नया मैंने स्टार्ट किया है अपने व्लॉग्स में आपको अच्छा लगेगा। और अगर आप चाहते हैं कि मैं अपने व्लॉग में आपका नाम लूं तो आप लोग मुझे प्यारे प्यारे कमेंट्स करिए, मैं आपका नाम भी ज़रूर लूँगी। फ्रेंड्स, अब मैं ये वाला सेशन जो है नाम लेने का यहीं पे फिनिश करती हूँ। फिर मैं आपसे अभी थोड़ी देर में मिलती हूँ, तब तक मैं अपना थोड़ा कुछ काम कर लेती हूँ। तब तक के लिए बाय बाय।
अब मैं यहाँ बना रही हूँ पीहू के लिए बेसन का चीला। तो अभी वो सो के उठी है। मैंने यहाँ बेसन लिया है, उसमें थोड़ी सी नमक और लाल मिर्च और थोड़ी सी हल्दी डाली है। अब मैंने यहाँ धनिया पत्ता डाल दिया है। आप चाहें तो इसमें आप टमाटर और प्याज भी डाल सकते हैं। मेरी पीहू, मेरा बेबी जो है वो ऐसे ही खाती है, तो मैंने यहाँ पे उसके लिए एक चीला बनाया है और उसको सॉस के साथ में सर्व करूँगी।
तो अभी पीहू का यहाँ शाम का स्नैक्स चालू है। मैंने अभी आपने देखा कि मैंने बेसन का चीला बनाया है। आप इस तरह अपने बच्चे के लिए जो उसको पसंद हो उस चीज़ का चीला बना सकते हैं। वो सूजी का भी हो सकता है, ओट्स का चीला हो सकता है। मैंने अपने चैनल में एक ओट्स के चीले की भी रेसिपी डाली है, तो आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। बच्चे चीले बहुत पसंद करते हैं, बहुत प्रेम से खाते हैं और ये हेल्दी भी होता है, ज़्यादा ऑयल भी नहीं होता, तो बच्चों के लिए ये बहुत अच्छा स्नैक्स है। तो आप लोग भी ट्राई करिएगा। और आप लोग अपने बच्चों को क्या स्नैक्स देते हैं?
यहाँ पीहू पूरे एक्टिंग में है और अभी सो के आई है, अपनी नींद पूरी करके आई है, तो इसको अच्छा लग रहा है। और खाओ। हम्म तो ये भूखी भी है और थोड़ा थकी भी थी, तो अभी इन्होंने रेस्ट भी कर लिया है। तो बस मैंने इनके लिए अभी ये स्नैक्स बनाया है, मैं इनको ये खिला करके फिर आपसे थोड़ी देर में मिलती हूँ। चलो बाय कर दो।
तो अभी टाइम हो रहा है साढ़े छः और मैं अभी यहाँ डिनर की तैयारी कर रही हूँ। फटाफट से मैं यहाँ बना रही हूँ लौकी के कोफ्ते और आज मैं बनाऊँगी मूंग की दाल। तो बस मैं जल्दी से इसकी तैयारी कर लेती हूँ। आप लोग कैसे बनाते हैं लौकी के कोफ्ते, आप मेरे साथ अपनी रेसिपी शेयर कर सकते हैं। तो अभी हमारी सब्जी पक रही है, आटा सन गया है और अब मैं यहाँ पे दाल भिगो के रख दूँगी। जब मैं नीचे से आऊँगी तो बस मैं इसमें सीटी लगा दूँगी और हमारी दाल भी बन जाएगी और इसको मैं छौंक दूँगी।
फ्रेंड्स, अभी मैंने चेंज कर लिया है और अभी मैं जा रही हूँ पीहू को लेके वॉक करवाने और मेरा खाना पूरा बन गया है। तो अगर आप मुझे पहले से फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा कि मैं डेली पीहू को लेके शाम को जाती हूँ वॉक कराने के लिए। तो मैं आपसे फिर थोड़ी देर में मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।
और अब मैं पीहू को वॉक करा के आ गई हूँ और लेट हो रहा है, तो अब मैं फटाफट से यहाँ रोटी बना रही हूँ। दाल को मैंने छौंक लगा दिया है, आज मैंने सिर्फ हींग और जीरे से ही छौंक लगाया है। तो मैंने रोटी बना करके अब यहाँ मैं पीहू को खाना खिला रही हूँ, क्योंकि मेरे हस्बैंड के एक फ्रेंड आए हैं तो वो बैठ के दोनों बातें कर रहे हैं, तो मैं अंदर वाले रूम में पीहू को बैठ के यहाँ पे डिनर करा रही हूँ।
सो फ्रेंड्स, अभी हम लोग डिनर करके नीचे आए हैं वॉक के लिए और अभी काफ़ी टाइम हो चुका है। इस समय रात के साढ़े दस बज रहे हैं। आज हमें काफ़ी लेट हो गया। जैसा कि मैंने देखा मेरे हस्बैंड के एक फ्रेंड आ गए थे, वो अचानक आए थे, तो मैं ज़्यादा कुछ बना भी नहीं खा बना भी नहीं पाई खाने में, और बस जो था हम लोगों ने साथ में मिलके बस डिनर कर लिया। तो अब मुझे लगता है ये व्लॉग यहीं फिनिश कर देना चाहिए। तो चलिए ये व्लॉग मैं यहीं फिनिश करती हूँ। मैं हूँ आपको एक और इंटरेस्टिंग व्लॉग के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।